गुड इवनिंग एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके चैनल ace English पर। मेरा नाम है उदिशा और आप लोगों की जो रेगुलर spoken English की सीरीज चल रही है उसी का नेक्स्ट क्लास लेकर के मैं यहाँ आपके साथ जुड़ रही हूँ। जो लोग इस सेशन को पहली बार देख रहे हैं, सबसे पहले एक काम करो कि प्लेलिस्ट को देख लो। अगर फ्री spoken English सीखना चाहते हो, interesting idioms, phrases, vocabulary, grammar concept, तो इस यूट्यूब चैनल पर आपको वो भी मिल जाता है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जरूर। साथ ही साथ गाइज, आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ तीन हिंदी के ऐसे स्ट्रक्चर जो कि तुम अक्सर यूज करते हो, खास करके जब तुम थोड़े मोटिवेटेड होते हो ना लाइफ में या खुद को मोटिवेट करना चाहते हो, तब तुम जरूर यूज करते हो। तो यहाँ पर हम आपको फॉर्मूला सिखा देंगे और उसकी मदद से आप अपने आगे के जो फ्रेजेस हैं वो भी बना पाएंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आगे। हमारा सबसे पहला इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट देख लीजिए कि आपका जो बैच है कल की, जो कि आपका फ्रेश spoken English का बैच है, जिसमें आपको 50 प्लस आवर्स की वीडियो क्लासेस, साथ ही साथ इंपॉर्टेंट पीडीएफ, speaking practice, वो भी तुम्हें किसी के आसपास भागने की जरूरत नहीं है, घर बैठे पार्टनर के साथ प्रैक्टिस करोगे बिना चिंता के। तो ये सारी चीजें तुम्हें कल की बैच में मिल रही हैं। और अब तुम पूछोगे प्राइस मैम, तो लोएस्ट प्राइस पे, क्योंकि ऑफर चल रहा है, मैंने बोला था 11 जुलाई को लो प्राइस पे मिलेगा, 10 जुलाई तक कोई और ऑफर चल रहा था, पर अब तो 11 हो गई है। लेकिन अगर लोएस्ट प्राइस पे लेना चाहते हो तो अपना कोड वाई वन सिक्स नाइन लिख लो, और हमने इस कोर्स का जो लिंक है वो वीडियो के जस्ट नीचे पिन कर दिया है। सीधा क्लिक करो, व्यू ऑफर पे क्लिक करो और अपना कोड लगाओ वाई वन सिक्स नाइन। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमारे आज के इंपॉर्टेंट फ्रेजेस। सबसे पहला, जब हम ये कहते हैं किसी को एक गलती हो गई या किसी को आप मोटिवेट कर रहे हो तो बोलते हैं ना यार अब से वो ऐसा नहीं करेगा, या फिर अब से वो पढ़ाई करेगा, या अब से वो आ, जल्दी आया करेगा, या फिर ऐसा कहते हैं कि अब से शोर नहीं होगा, अब से झगड़ा नहीं होगा। तो हम जब इस तरीके से बात करते हैं तब हम यूज करते हैं अपने फ्रेजेस को कुछ इस तरह से। सबसे पहला, अब से के लिए English में हम कहते हैं फ्रॉम now on. English में अब से के लिए हम यूज करते हैं फ्रॉम now on. अब इसको फ्रॉम now on बोलोगे तो वो खराब ही लगेगा, ठीक है। कैसे बोलना है इस पे भी अटेंशन दिया करो। क्या बोलना है? From now on, from now on. और उसके बाद का कैसे रखना है सिस्टम, तो उसके तुरंत बाद लगाओ अपना सब्जेक्ट। जैसे कि अब से वह ऐसा नहीं करेगा तो from, from now on ही, नहीं करेगी तो शी, कोई वस्तु के लिए है तो इट, अपने लिए कह रहे हो तो बोलो फ्रॉम now on I. तो इस तरह से अपना सब्जेक्ट लगाओगे तुम now on के बाद, और फिर विल लगा देना। सीधा और सिंपल बताने के लिए कह रही हूं, इसलिए विल लगाना। तरीके और भी होते हैं बट जो इजीएस्ट है वो आपके सामने है। सब्जेक्ट विल और जो क्रिया है कि वो शोर नहीं करेगा, he will not make noise. शोर करने की अंग्रेजी होती है मेकिंग नॉइज, तो यहाँ पर we one लगाना है तो हम कहेंगे मेक नॉइज। और अगर कोई ऑब्जेक्ट है जिसको सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट नहीं पता, इस प्लेलिस्ट की पहली क्लास से देखना शुरू करो, सारी चीजें धीरे धीरे आ जाएंगी spoken English की। आगे बात करते हैं, अब से वह तुमसे नहीं मिलेंगे। अगर मान लो कि तुम तुम्हारे बड़े भाई साहब किसी से गुस्सा हो गए, तो तुम खबर पहुंचा रहे हो कि अब से भैया तुमसे नहीं मिलेंगे, तुमने बहुत बदतमीजी की थी, तो अब से नहीं मिलेंगे। सबसे पहले क्या लिखेंगे, फ्रॉम now on. Subject कौन है, वह नहीं मिलेंगे, यानी किसी पुरुष की बात हो रही है, he, then we will say will and then we will write verb का first form. So he will not meet you, नहीं मिलेंगे तो क्या लगाना रहेगा, will के बाद not भी लगाना रहेगा। So यहां पर देखिए, from now on he will not meet you, किससे नहीं मिलेंगे, मीटिंग का एक्शन कौन रिसीव करता था, यू। अब क्या होगा, वो नहीं मिलेंगे। आगे देखते हैं गाइस, अब से वह कॉलेज नहीं जाएगी। तो मान लो किसी बच्ची ने कोई शैतानी करी, पेरेंट्स क्या कहते हैं, नहीं बंद तुम्हारा स्कूल कॉलेज, घर में बैठो बिल्कुल चुपचाप। तो जब वो उसके दोस्तों को बताते हैं कि सुनो अब से वो कॉलेज नहीं जाएगी, बहुत तुम लोग की दुष्टता बढ़ गई है, सो वो नहीं जाएगी के लिए आप कहते हैं from now on she will not, verb का first form to college, from now on she will not go to college. Next देखिए, अब से पेड़ नहीं काटे जाएंगे। जो आपका नेक्स्ट वाला है, अब से ऐसा नहीं होगा, अब से पेड़ नहीं काटे जाएंगे, अब से शोर नहीं होगा, अब से झगड़ा नहीं होगा। तो होगा नहीं होगा के लिए एक थोड़ा सा बदलाव है। यहां पर सबसे पहले फ्रॉम now on लिख दिया तुमने, अपना सब्जेक्ट सब्जेक्ट लिख दिया। तुम्हारा सब्जेक्ट कौन है, पेड़ है। किसके बारे में बात हो रही है, पेड़। So from now on trees will not, और अपने वर्ब के पहले बी लगा देना, ठीक है, और वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज करना। कट का थर्ड फॉर्म कटेड नहीं होता है, कट ही होता है। Cut one, cut two, cut three. अब अगर यहीं पे मैं बोलूं कि अब से बच्चे नहीं पीटे जाएंगे, तो कैसे लिखूंगी मैं, from now on, from now on children, मेरा सब्जेक्ट कौन है, बच्चे, तो children will नॉट, फिर बी लगाएंगे और पीटने की अंग्रेजी टू बीट, उसका थर्ड फॉर्म बीटन। तो ये जो लास्ट वाला है ये स्ट्रक्चर थोड़ा सा अलग है, हल्का सा डिफरेंस है। विल नॉट के बाद बी लगाकर फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाना है। दोनों स्ट्रक्चर को ध्यान से नोट डाउन कर लो, ठीक है। आगे देखते हैं गाइस हमारा अगला स्ट्रक्चर, आज से ऐसा करेंगे या आज से ऐसा नहीं करेंगे। एक होता है अब से, तो उसमें कोई एग्जैक्ट टाइम नहीं है, राइट। जैसे एक घंटे बाद से भी अगर बोलना है तो हम यही कहते हैं कि यार अब से ऐसा नहीं करेंगे, है ना। लेकिन आज इस वक्त से, तो जब आप प्रिसाइजली आज की बात करते हो, जैसे अगर आज 11 जुलाई से मैं पढ़ाई करूंगा, तो आज के लिए एक छोटा सा बदलाव आता है, विच इज फ्रॉम टुडे, और टुडे के बाद ऑन नहीं लगाते, क्या लगाते हैं? Onwards. From today onwards, subject plus will plus V one plus object. तो कोई टफ नहीं है ये वाला, बाकी चीजें एज इट इज हैं। दो चीजें बदली हैं, नाउ ऑन की जगह टुडे ऑनवर्ड्स आ गया है। तो आपने कहा आज से कोई भी देर से नहीं आएगा, क्या बोलना है यहाँ पर? From today onwards no one will come late. तो बिल्कुल एज इट इज यहाँ पर आपको ये वाला स्ट्रक्चर उतार देना है। सब्जेक्ट कौन है? नो वन, कोई भी नहीं, नो वन। विल, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म कम, और जो रेस्ट ऑफ द सेंटेंस की कोई भी देरी से नहीं आएगा, आज से कोई भी देर नहीं, देर से नहीं आएगा। आज से हम कड़ी मेहनत करेंगे। ऐसा तुम लोग हमें अक्सर कहते हो, टीचर्स को जब तुम लोग इमोशनल हो जाते हो तो झूठे वादे करते हो, है ना, कि मैम आज से तो मैं बहुत मेहनत करूंगा मैम, नहीं मैम मैं आज से अपनी पर्सनैलिटी पे काम करूंगा मैम। तो ये जो बोलते हो झूठ मूठ का और फिर काम नहीं करते, उसको अब से कैसे बोलोगे English में? Ma'am from today onwards I will work hard. और यहाँ पर आई की जगह हम लिखा है, हम प्लूरल होता है English में, उसको कहते हैं we. From today onwards we will work hard, from today onwards we will work hard. अच्छा जी, दो स्ट्रक्चर पढ़ाए हैं, लेकिन मेरा फर्ज है क्योंकि ये बैच की क्लासेस आपको 18 जुलाई से मिलने लगेंगी, तो कोई भी लोएस्ट प्राइस वाले ऑफर को मिस मत करो। बाद में बोलोगे कि मैम हमने उस दिन लिया था, मेरा पचास रुपए ज्यादा लग गया और ये वो, तो ये मत करना। अभी एडमिशन लो, 50 घंटे से ज्यादा की spoken english classes मिल रही हैं, grammar, vocabulary, phrases, idioms, sentences, बोलने का स्टाइल, कॉन्फिडेंस, प्रोनाउंसिएशन, फ्लुएंसी। और यहाँ पर सबसे अच्छी चीज जो है कि आप अकेले अपने लिए काफी हैं। आपको किसी भी इधर उधर आदमी से बात नहीं करनी है कि भाई स्पीकिंग प्रैक्टिस करनी है, कोई रैंडम से टेलीग्राम पे दोस्तों मुझे English बोलना सीखना है, क्या कोई मेरा प्रैक्टिस पार्टनर बनेगा, ये सब मैंने बहुत देख लिया है। तो ये सब करने की जरूरत नहीं है। इसी में कई बार गलत लोगों से मुलाकात हो जाती है, तो उसका भी झंझट हमने खत्म कर दिया है। इस बैच में स्पीकिंग प्रैक्टिस भी तुम्हें मैं कराऊंगी, किसी की जरूरत नहीं है। सो इस बैच को लोएस्ट प्राइसेस पे लेने के लिए आज ही इसको एनरोल कराइए। कोड क्या है? Y one six nine.
बैच का लिंक, डायरेक्ट लिंक जो है वो हमने वीडियो के नीचे लगा दिया है, क्लिक कर लेना और जाकर के एडमिशन ले लेना। अगर कोई लिंक नहीं ढूंढ पाता तो अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन डॉट कॉम हमारी वेबसाइट है और उसके अंदर स्किल डेवलपमेंट कोर्स के अंदर जाओगे तब तुम्हें spoken English वीडियो कोर्स में कल की मिल जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं गाइस, यही तो मैं करना चाहता हूं या फिर यही तो मैं करना चाहती थी। दो स्ट्रक्चर एक स्लाइड में, क्योंकि बहुत छोटा सा फर्क है। जैसे अगर मुझे यही कहना है कि अरे यही तो मैं खाना चाहती हूँ, है ना, जैसे मैंने देखा मेन्यू में मेरा मन था कि मैं रोटी सब्जी खाऊं, मेन्यू में लिखा हुआ है रोटी सब्जी, तो मैं अरे यही तो मैं खाना चाहती हूँ, तो प्रेजेंट में मेरी क्या डिजायर है, क्या इच्छा है, ये मैं कैसे बता सकती हूँ। और कभी-कभी हम कहते हैं अरे यार तुम सेब लेके आए, यही तो मैं खाना चाहती थी, तो सेब लेकर के आ चुके हो, मेरी पास्ट में यही इच्छा थी, तो यही तो मैं खाना चाहती थी। आगे देखिए यहाँ पर this is what, this is what, यही तो सब्जेक्ट, मैं अपनी बात कर रही हूं तो मैं यानी आई, यही तो वह, तो यहाँ पर शी या ही लग जाएगा, सब्जेक्ट का ध्यान देना। वांट कब लिखोगे? जब प्रेजेंट टेंस में बोलोगे, यानी मैं खाना चाहती हूँ, सुनना चाहती हूँ, बोलना चाहती हूँ, कहना चाहती हूँ, यही तो मैं कहना चाहती हूँ, this is what I want to say, तो वांट प्रेजेंट टेंस में, यही तो मैं कहना चाहती थी, this is what I wanted to say, तो यहाँ पर वांटेड लग जाएगा अगर आप कहते हैं कि कहना चाहती थी या करना चाहती थी। This is what I want to do, this is what I wanted to do, और टू और फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, तो वांट प्रेजेंट टेंस में, और अगर था थी थे है तो वांटेड लगा दीजिएगा। देखते हैं आगे, यही तो मैं खाना चाहता हूं, ठीक है, जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया तो कैसे बोलेंगे, सबसे पहले लिखेंगे दिस इज व्हाट और सब्जेक्ट कौन है, मैं, यानी कि I, this is what I want to eat, तो यहाँ पर खाना चाहता हूं तो प्रेजेंट टेंस है इसलिए मैंने वांट लगाया। फिर क्या किया, टू प्लस वर्ब का first form eat, this is what I want to eat everyone, ठीक है। यही तो मैं सीखना चाहता हूं। अरे मैम आज आप स्ट्रक्चर बढ़ा रही हो, यही तो मैं सीखना चाहता हूं। तो in English how do you say, this is what I want to learn. सीखना की English होती है लर्न, लर्न। देखो बोलने पर, अपने उच्चारण पर बहुत काम करो, घिसी पिटी इधर उधर की डायलेक्ट और इधर उधर का प्रोनाउंसिएशन वो अच्छा नहीं लगता, it sounds really awkward. Okay, so यही तो मैं सीखना चाहता हूँ, this is what I want to learn. Moving on, यही तो वो चाहती थी। देखो हो गया ना तुम्हारा मेरा झगड़ा, यही तो वो चाहती थी। अब यही तो वो चाहती थी पास्ट में है, this is what she wanted. यहां पर तो हमारा वर्ब ही चाहना है, this is what subject wanted. अगर मुझे ये कहना है कि भाई यही तो वो कहना चाहती थी, तो मैं कैसे बोलूंगी, this is what she wanted, अभी तक दिस इज, यही तो वो चाहती थी, लेकिन अगर इसके आगे मैंने टू प्लस वी वन लगा दिया, this is what she wanted to say, यही तो वो कहना चाहती थी, तो अपना वर्ब आप वांटेड के बाद लगा रहे हैं तो एक्स्ट्रा मीनिंग ऐड हो रहा है। और अगर वर्ब नहीं लगा रहे हैं तो क्या मीनिंग निकल करके आ रहा है कि यही तो वो चाहती थी, यही तो मैं चाहता हूं। अगर मैं बोलूं this is what I want, यही तो मैं चाहता हूं, this is what I want, तो ये आपके सामने दोनों चीजें बिल्कुल क्लियर मैंने लिख भी दी हैं, आपको समझा भी दिया है। और देखो तुम दिल पे हाथ रख के कहो कि भाई देखो बहुत आसान है, कोई टफ नहीं है ये, है ना। लेकिन रिक्वायरमेंट क्या है कि अगर तुमने यहाँ पर भी पढ़ा है, यूट्यूब पर भी देखा है, फ्री में भी देखा है, तो किसी चीज को जस्ट बिकॉज तुमने फ्री में पढ़ा है ये मत करो कि उसकी वैल्यू ही नहीं की। अगर अच्छा कुछ सीखा है भाई तो प्रैक्टिस करो ना, उसको ज्यादा से ज्यादा बोलो, सीखो, प्रैक्टिस करो और फिर धीरे धीरे तुम्हारा अंग्रेजी का डर खत्म हो जाएगा। तो जितने भी मेरे दोस्त यहाँ पर देख रहे हैं, सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। अब यहाँ पर मैं आपको एक एक्स्ट्रा फ्रेज भी सिखाने जा रही हूँ। मैंने बोला था तीन, पर मैं आपको सिखाऊंगी कितने, चार, क्योंकि मैं क्या हूँ, अच्छी टीचर। सबसे पहले मुझे ये करने में शर्म आ रही है, अच्छा मुझे डांस करने में शर्म आ रही है, मुझे गाना गाने में शर्म आ रही है, मुझे उससे बोलने में शर्म आ रही है। बहुत शर्माते हैं ना हम लोग, है ना, बच्चे तो बहुत शर्मीले हैं। तो कैसे बोलते हैं, I am shy to plus V one object. अगर तुम्हें सिर्फ ये कहना है मुझे शर्म आ रही है तो कैसे बोलोगे, I am shy. अच्छा मुझे गाने में शर्म आ रही है, I am shy plus to plus V one, I am shy to sing. ये हो गया तुम्हारा एक सेंटेंस। मुझे डांस करने में शर्म आ रही है, तो जल्दी से कमेंट करो इसको कैसे लिखोगे, I am shy to dance. अब डांस डांस मत बोलो, हल्का सा डांस बोलते हैं, ए का साउंड आता है, ठीक है। <clears throat> I am shy to dance, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं गाइस, मुझे लड़कियों से बात करने में शर्म आ रही है। अब ये ध्यान रखना कि तुम प्रेजेंट में बोल रहे हो, अभी अभी सिर्फ प्रेजेंट का स्ट्रक्चर है। मुझे लड़कियों से बात करने में शर्म आ रही है। अब यहाँ पर बच्चे आई एम शाय वर्ब लगेगा ना टू के साथ, I am shy to talk, फिर आगे <clears throat> किससे बात करने में, to talk to girls. Simple सा सेंटेंस है, I am shy to talk to girls. कितना छोटा, इतना बड़ा हिंदी, इतना छोटा English. तो pretty easy everyone. I hope आप लोग इस सेशन को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब करेंगे, बिकॉज बहुत यूजफुल क्लासेस आपके इस प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगी। आपके, अ, spoken English की जर्नी के लिए। साथ ही साथ जो भी मेरे दोस्त यहाँ पर देख रहे हैं, एक बात तो आप लोग अब तक समझ ही गए होंगे कि मैम कितना भी यहाँ पर पढ़ा दें, हम कहीं ना कहीं प्रैक्टिस में पीछे रह जाते हैं, ठीक है। तो प्रैक्टिस में जो पीछे रह जाते हैं फिर उनका प्रोनाउंसिएशन ठीक नहीं होता, उनको सही समय पर सही जवाब नहीं याद आता और साथ ही साथ कॉन्फिडेंस की भी कमी रह जाती है। तो अगर ये सब भी से भी तुम छुटकारा चाहते हो तो अपने इस बैच में एडमिशन अभी के अभी लो। लोएस्ट प्राइस पे मैक्सिमम बेनिफिट आपको मिल रहा है। ये आपका कोर्स अड्डा twenty four seven dot com, अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन की एप्लीकेशन और वीडियो के नीचे अगर आप देखोगे तो एक लिंक के थ्रू आपको मिल जाएगा, उस पर क्लिक करिए और व्यू ऑफर लिखा होता है बैच की फोटो के जस्ट नीचे, क्लिक करना और अपना कोड वाई वन सिक्स नाइन लगा देना, फिर आपको मिल जाएगा मैक्सिमम डिस्काउंट और सिर्फ पाँच सौ दो रुपये में ये बैच आपका हो जाएगा। अगर आप हमारी एप्लीकेशन के थ्रू खरीदेंगे तो हो सकता है आपको सौ पचास रुपये और कम मिल जाए, ठीक है। तो अपना ख्याल रखें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें। मिलते हैं आपसे कल की बैच में। Thank you guys, bye bye.